नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। KK Pathak की आखिरकार शिक्षा विभाग से छुट्टी हो ही गई। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पद से सरकार ने KK Pathak को हटा दिया, तो वहीं उन्हें राजस्व भूमि सुधार विभाग का प्रमुख सचिव बनाया गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव बनने के बाद वे काफी चर्चा में आ गए थे। शिक्षा विभाग में आने के बाद से लगातार फरमान KK Pathak के द्वारा जारी किया जा रहा था। KK Pathak के कई फैसलों को लेकर काफी विवाद भी हुआ। पिछले साल त्योहारों में शिक्षकों की छुट्टी को लेकर खूब राजनीति हुई थी, तो वहीं एक बार फिर से जब उनकी शिक्षा विभाग से छुट्टी कर दी गई है तो वह सुर्खियों के बीच छा गए हैं। एक के बाद एक शिक्षक नेताओं की ओर से बयानबाजी शुरू हो गई है और सोशल मीडिया पर तो पोस्ट की बहार आ गई है। इसी क्रम में शिक्षक नेता Amit Vikram ने KK Pathak के हटाए जाने को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया है। इस पोस्ट में उन्होंने लिखा कि एक लुटेरे का अंततः ट्रांसफर हो गया। डेस्क बेंच, बोरिंग टंकी, फ्री फैब सहित आधा दर्जन घोटालों के जनक को शिक्षा विभाग से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। मासूम बच्चों और कर्तव्यनिष्ठ शिक्षकों की हत्या करने वाले किसी भी जगह चले जाएं, शांति से नहीं रह पाएंगे। कुकर्मों का हिसाब होगा। वहीं Amit Vikram के इस पोस्ट पर रिएक्ट करते हुए एक यूजर ने लिखा, KK Pathak जी को पहले मैं भी ईमानदार समझता था, मगर जब स्कूल में 2000 का डेस्क बेंच 5000 में और 80,000 का बोरिंग 2,70,000 में, 260 फीट की जगह 120 फीट करकट का क्लासरूम बना के लाखों का बिल पास करने जैसा घोटाला देखा तो लगा कि नई दुल्हन काम कम और आवाज ज्यादा करती है। वहीं इस कमेंट का जवाब देते हुए Amit Vikram ने लिखा कि बिल्कुल सही, इस सब का हिसाब होगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो KK Pathak को लेकर अब तक चर्चाओं का बाजार पूरी तरीके से गर्म है। वहीं कई लोग KK Pathak को हटाए जाने से खुश हैं, तो वहीं कुछ नाराज भी। कुछ लोगों का मानना है कि KK Pathak के रहते जिस तरह बिहार में शिक्षा व्यवस्था पटरी पर आना शुरू हुआ था, तो वहीं अब उनके चले जाने से फिर शिक्षा व्यवस्था चरमरा जाएगी। वहीं इसे लेकर भी Amit Vikram का कहना है कि कल से लगातार कुछ Twitter हैंडल्स पोस्ट कर रहे हैं। KK Pathak के चले जाने से शिक्षा विभाग का बेड़ा गर्क हो जाएगा।
अब शिक्षक पढ़ाएँगे नहीं, ऐश करेंगे और मौज बनाएँगे। ये वही लोग हैं जिनको जमीनी हकीकत का कुछ पता नहीं। हजार करोड़ से अधिक का घोटाला करके पाठक गए हैं और इनको कुछ खबर नहीं है। तो साफ देखा जा सकता है कि जो चर्चा है वो जोरों पर है। वही बात अगर KK Pathak की की जाए तो वह एक सख्त मिजाज के अधिकारी के रूप में जाने जाते हैं। वो सिर्फ विवादों में नहीं रहे बल्कि शिक्षा विभाग में बदलाव को लेकर भी जाने जाते हैं। उन्होंने कई महत्वपूर्ण फैसले लिए जिससे बिहार के सरकारी स्कूलों में छात्र और छात्राओं की संख्या में बढ़ोतरी देखी गई। स्कूलों में समय पर शिक्षक और छात्र छात्रा पहुँचने लगे थे। इसके साथ ही उन्होंने लाखों शिक्षकों की बहाली करवाई थी, जिसको लेकर मुख्यमंत्री भी खुले मंच से उन्होंने उनकी प्रशंसा भी की थी। हालाँकि दूसरी ओर उनकी आलोचना और विरोध भी जमकर किए गए थे। और अब जब KK Pathak को उनके पद से हटा दिया गया है, उन्हें दूसरे विभाग में ट्रांसफर कर दिया गया है, तो उसके बाद से लगातार जितने भी शिक्षक नेता हैं उनके ओर से जो प्रतिक्रियाएँ हैं वे सामने आ रही है। जो KK Pathak के काम को पसंद करते थे वे जमकर KK Pathak की सराहना कर रहे हैं, तो वहीं जो KK Pathak को पसंद नहीं करते थे वे लगातार जो KK Pathak पर एक बार फिर से हमला कर रहे हैं, तंज कस रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।